तो साउथ में जो साउथ की रूलिंग पार्टियां थी वो कहीं ना कहीं उस पैरामीटर पे खरा नहीं उतरी। ठीक है, सीट शेयरिंग देखें तो 250 के आसपास बीजेपी जाएगी। अगर इस लेवल पे सीट आ रहा है तो ये माना जाएगा कि कहीं ना कहीं मोदी मैजिक और मोदी की लीडरशिप आज भी इस देश के लिए बहुत सारे लोगों के लिए सोशल एक्सेप्टेंस में खरा उतर रहा है। आज भी दिल्ली में पानी की जिस तरह से किल्लत हो रही है, इसके लिए केजरीवाल अगर जिम्मेदार नहीं है तो किसको जिम्मेदार मानेंगे? तो ये कैसी है कश्ती, ये कैसा सफर है, जनता का यहाँ कोई ना हम सफर है, ये कहना बिल्कुल उचित होगा।
नमस्कार, मैं आयुष और आप देख रहे हैं Saugandh TV. हमारे साथ जुड़ चुके हैं इंडियन पॉलिटिकल एक्शन इंस्टीट्यूट के फाउंडर गौतम झा। आइए इनसे कुछ बातचीत करते हैं।
देखिए, प्रधानमंत्री तो 10 साल से पूरे देश के लिए काम कर रही कर ही रहे थे और नॉर्थ इंडिया में जो एक एंटी इनकम्बेंसी का जो फैक्टर्स था वो आपने यूपी के रिजल्ट में और कई जगहों के रिजल्ट में देखा होगा। लेकिन जो वेलफेयर प्रोग्राम्स चलाए गए उसका असर कहीं ना कहीं केरला में भी हुआ, कहीं ना कहीं तमिलनाडु में भी हुआ। और डेमोक्रेसी की एक सबसे बड़ी विडंबना ये होती है कि जो भी पार्टी लंबे समय तक सरकार में रहती है, चाहे वो नॉर्थ में रहे या साउथ में रहे, तो उसके खिलाफ एक मुहिम बनता है, उसके खिलाफ एक मूवमेंट बनता है। तो साउथ में जो साउथ की रूलिंग पार्टियां थी वो कहीं ना कहीं उस पैरामीटर पे खरा नहीं उतरी। इस वजह से लोगों ने भी बीजेपी को वोट दिया। और जो प्रधानमंत्री का एक ग्लोबल एरिना रहा उसको देखकर, चूंकि आप देखेंगे कि खाड़ी देश में ज़्यादातर या जो आ, साउथ में जो फॉरेन माइग्रेशन का रेट है वो ज़्यादा नॉर्थ इंडिया के कारण, नॉर्थ इंडिया की वजह से ज़्यादा है, नॉर्थ इंडिया के कंपेयर ज़्यादा है। तो जो लोग बाहर गए उन्होंने जो जी ट्वेंटी का जो अचीवमेंट्स देखा, तो इससे भी लोगों ने, कुछ साउथ के लोगों ने बीजेपी के अपीयरेंस को वहाँ एक्सेप्ट किया है। दूसरा वजह यह है कि जो वहाँ रीजनल पॉलिटिकल पार्टी हैं जो लंबे समय से सरकार में हैं, उनके खिलाफ एक एंटी इनकम्बेंसी बनी। और तीसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि नॉर्थ इंडिया में चूंकि बीजेपी की रूलिंग स्टेट रही है तो यहाँ एंटी इनकम्बेंसी बनी, लेकिन साउथ में तो ऐसा कुछ रहा नहीं। तो इस वजह से साउथ के लोगों का बीजेपी के प्रति आकर्षण जो है वो बढ़ा है। जैसा कि वाजपेयी जी कहा करते थे कि उत्तर से दक्षिण तक कमल खिलेगा, तो इस बार दक्षिण में कमल खिलना बीजेपी के लिए काफ़ी पॉजिटिव संकेत है।
अगर बात करी जाए पिछले पाँच साल की बीजेपी की और अब की जो पाँच साल की बीजेपी देखी जाएगी, आपको लगता है कि कमल कुछ इस बार अच्छा खिला है?
नहीं, कमल अच्छा नहीं खिला है। आप अगर बीजेपी का सीट शेयरिंग देखें तो 250 के आसपास बीजेपी जाएगी, उसका अपना पर्सनल सीट। लेकिन अगर अलायंस की बात करें तो लगभग 300 के आसपास मैक्सिमम जाएगा। जैसा कि आप अभी देख रहे हैं रुझानों में 295, 96 तक जा रहा है। तो ये बीजेपी के भी इंटरनली जो बीजेपी के कुछ लोकल लीडर्स हैं जो मोदी और अमित शाह के लीडरशिप को नहीं एक्सेप्ट करना चाहते हैं, या उनको ये लगता है कि कहीं ना कहीं मोदी और अमित शाह की जो ये एक जुगलबंदी है उससे वो डोमिनेंट हो रहे हैं, वो लोग भी कहीं ना कहीं बीजेपी को हराने के लिए इंटरनली काम किए हैं, चाहे संघ के लोगों में वो अट्रैक्शन नहीं रहा हो या फिर बीजेपी के इंटरनल पॉलिटिक्स में वो अट्रैक्शन नहीं रहा हो। तो इन सब वजहों से कुछ बीजेपी का जो सीट है वो कम आया है। लेकिन इस बात को आप बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि आप देखेंगे कि डेमोक्रेसी में 10 साल जब किसी पॉलिटिकल पार्टी का सरकार रहता है तो उसके बाद एक एंटी इनकम्बेंसी होना स्वाभाविक है। लेकिन उसके बाद बीजेपी के 10 साल, nda के 10 साल के शासनकाल के बाद भी अगर इस लेवल पे सीट आ रहा है तो ये माना जाएगा कि कहीं ना कहीं मोदी मैजिक और मोदी की लीडरशिप आज भी इस देश के लिए बहुत सारे लोगों के लिए सोशल एक्सेप्टेंस में खरा उतर रहा है।
देखा जाए कि इस बार जो गठबंधन बना है, अगर सबकी पार्टियों का समूह देखा जाए तो पिछली बार से 109 सीट ज़्यादा है और बीजेपी की थोड़ी सी कम है, तो इस बार में क्या कहना चाहिए?
देखिए, ये तो एक न्यूमेरिकल है, अभी भी रुझान है, अब हो सकता है 10 सीट फ्लक्चुएट कर जाए, 10 सीट बढ़ जाए, 10 सीट कम हो जाए। लेकिन आप देखें कि 543 सीटों में सरकार बनाने के लिए लगभग 271 सीटें चाहिए। 540 पे ही चुनाव हो रहे हैं, 3 सीटें तो और अलग हैं, तो 271 सीटें चाहिए। वैसे में आप भी जानते होंगे कि जब बच्चा पढ़ता है, एक छोटा फिलोसफी बता रहे हैं, जब बच्चा पढ़ता है तो ये सोचता है कि हम 95% मार्क्स लाएं, लेकिन फर्स्ट डिवीजन 60% पे होता है। तो जब वो 95 का टारगेट लेके चलता है तो वो 75 पे आता है। तो बीजेपी ने भी कुछ 400 पार का नारा यही सोच कर दिया था कि हम अगर नियरेस्ट रहेंगे, अगर डियरेस्ट रहेंगे, फिर भी हमारा गवर्नमेंट फॉर्मेशन में कोई दिक्कत नहीं हो। और वो आप देख रहे होंगे रुझानों के आधार पर कि बीजेपी का जो अलायंस पार्टनर है उनके सीटों को अगर जोड़ दें तो लगभग दो सौ छियानवे संतानवे के आसपास बीजेपी आ रही है, जो इस डेमोक्रेसी के लिए एक सेफ माना जाएगा, स्थिर सरकार के लिए एक सेफ माना जाएगा।
बात करिए अगर कर, अगर बात करी जाए दिल्ली की, दिल्ली में सातों सीट बीजेपी लगी है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए देखिए दिल्ली की सबसे बड़ी बात यह है कि जो केजरीवाल 2012 में अन्ना मूवमेंट से आए और उन्होंने एंटी कांग्रेस और एंटी बीजेपी अपनी आइडेंटिटी बनाई, लेकिन वही केजरीवाल कांग्रेस के साथ अलायंस कर कर जब सत्ता चुनाव लड़े तो केजरीवाल की क्रेडेंशियल और ये क्रेडेंशियल पूरी तरीके से खत्म हो गई। क्योंकि आप देखेंगे कि ज़्यादा दिन भी नहीं हुआ है, 10-12 साल की बात है, और केजरीवाल ने जो बड़े-बड़े वादे किए थे, अभी गर्मियों का दिन है, आप चूंकि मीडिया मैन हैं, आप इस चीज़ को एनालाइज कर सकते हैं, आज भी दिल्ली में पानी की जिस तरह से किल्लत हो रही है, इसके लिए केजरीवाल अगर जिम्मेदार नहीं है तो किसको जिम्मेदार मानेंगे? 10 साल लगभग 2 कार्यकाल पूरे हो गए, उसके बाद भी जो बुनियादी सुविधाएं हैं उससे कोसों दूर हैं। दूसरी बात कि जो केजरीवाल ने कांग्रेस से अलायंस कर कर जो सरकार बनाया या जो चुनाव में आए, इससे जनता ये देख लिया कि केजरीवाल भी उसी पॉलिटिकल पार्टी और उसी आइडियोलॉजी की तरह काम करते हैं जो एन केन प्रकरण सत्ता में हासिल करना चाहते हैं और सत्ता में रहना चाहते हैं। इसलिए जनता ने, दिल्ली की जनता ने 7 की 7 सीटों पर nda को वोट देकर केजरीवाल के इस अपॉर्चुनिस्टिक राजनीति को एक तरह से चैलेंज किया है, एक तरह से उसका विरोध में वोट किया है। तो ये कैसी है कश्ती, ये कैसा सफ़र है, जनता का यहाँ कोई ना हम सफ़र है, ये कहना बिल्कुल उचित होगा।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।